Good morning dear students, कैसे हैं आप सब लोग? My self doctor Bakul Dev और आप देख रहे हैं अपना favourite let's crack NEET UG, your one stop solution for NEET. आप सभी बच्चों को रक्षाबंधन की बहुत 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 शुभकामनाएं और हार्दिक बधाई। आज एक फेस्टिवल है तो इसको सेलिब्रेट कीजिए सब लोग। लेकिन चूंकि, चूंकि आपका NEET का एग्ज़ाम जो है उसमें भी अब बहुत कम वक्त बचा है, तो हम <clears throat> एक भी दिन ऐसा नहीं गुजार सकते जिस दिन कि हम पढ़ाई न करें, हमारा टॉपिक रिवाइज न करें। तो इसलिए हमारे लिए बेहद ज़रूरी है कि हम आज के दिन को भी प्रॉपरली यूटिलाइज करें। रोज़ जो जितना लंबा हमारा क्लास होता है, भले ही उससे थोड़ा कम टाइम का हम क्लास लें, बट द, uh, प्रोसेस और the process of learning should go on continuously, है ना। तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं। ये हमारा बैच है जिसमें कि हम इस टारगेट को लेके चल रहे हैं कि 330 प्लस हम सारे के सारे लोग स्कोर कर पाएंगे। विनय बेटा, मैं रोजाना पोस्ट करता हूँ टेलीग्राम पर नोट्स, कैसी बातें कर रहे हो आप? सारे बच्चों को मिल रहे हैं, आपको कैसे नहीं मिल रहे? तो my self doctor Bakul Dev, मैं जयपुर से हूँ और I have been mentoring pre medical aspirants for last 16 years, लगभग 16 साल हो गए। हज़ारों बच्चे मेरे पढ़ाए हुए सेलेक्ट हुए हैं in various reputed medical colleges all over the India. 28 तारीख से आप सब लोगों के लिए एक बहुत अच्छी चीज़ ये है कि all India mock test series Unacademy की तरफ से स्टार्ट हो रहा है। इस मॉक टेस्ट का सबसे बड़ा यूएसपी ये है कि ये हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेजेस में होगा और इसमें आप लोगों के लिए 5 मेजर टेस्ट ऑर्गेनाइज करवाए जा रहे हैं जिनकी टाइमिंग होगी दोपहर 2 से लेकर के शाम को 5 बजे तक। तो सारे बच्चे इसके लिए एनरोल कीजिए अपने आप को। एनरोल करते वक्त इस कोड का इस्तेमाल ज़रूर करें, that is B Dev. Iconic का बिल्कुल नया रूप अब आपके सामने है। इनफैक्ट किसी भी तरह का डाउट अगर आपको हो, डाउट्स आपके इकट्ठा हो गए हों, आपको हेल्प की ज़रूरत हो, गाइडेंस की ज़रूरत हो, तो आप अपने लर्निंग ऐप पर जाकर एक स्लॉट बुक कर सकते हैं, अपना सब्जेक्ट पिक कर सकते हैं और लाइव डाउट क्लियरिंग सेशंस आप अपने लिए ऑर्गेनाइज कर सकते हैं। This is a significant, we can say upgradation of the Iconic subscription. अच्छा, जिन बच्चों के पास आइकनिक है उनको प्रिंटेड स्टडी मटेरियल तो मिल ही रहा है, ये आप सारे के सारे बच्चे जानते ही हैं। गुड मॉर्निंग बेटा, good morning, happy Rakshabandhan to all of you. अच्छा, अगर आइकनिक के सब्सक्रिप्शन में आप जाते हैं तो इसका मंथली कॉस्ट आता है 5470 if we go for 12 month. Apply this code B Dev while subscribing. और अगर आप प्लस पर जाते हैं तो इसका 1 मंथ का कॉस्ट आता है 3208 rupees. Again you have to apply the code B Dev, जिससे कि आपको स्कॉलरशिप भी मिल जाए और आप मेरे पर्सनल मेंटोरशिप ग्रुप में भी एंटर कर जाएं। कुछ बैचेस जो अभी NEET UG के लिए स्टार्ट हुए हैं 22 और 23 के लिए, that is early achiever, Uddeshya and NEET for beginners. Her Sunday को आपके लिए बिगेस्ट स्कॉलरशिप टेस्ट कंडक्ट करवाया जाता है शार्प एट 11। उसमें भी आप अपने आप को एनरोल कर सकते हैं। 4 करोड़ का इसमें प्राइस पूल है और आपको अपना करंट स्टेटस, करंट स्टैंडिंग भी पता चलता है, है ना बेटा। Let's crack NEET UG पर आ जाइए ट्विंकल शर्मा।
If you find any inappropriate content in any of the YouTube session, now you have the authority to report it. Join this channel that is Let's Crack NEET UG. यहीं पर आपको सारा printed study material, uh, handwritten study material, relevant, uh, links जितने भी हैं सेशंस के वो सारे यहीं पर मिलते हैं। और किसी भी तरह का कोर्स अनअकैडमी पर आपको सब्सक्राइब करना हो, use this code B Dev. Do remember to use this code B Dev. चलिए अब ज़रा हम कल के हमारे रिजल्ट्स की तरफ मूव करें। जैसा कि हमारा ये ट्रेडिशन है कि जब भी हमारा यूट्यूब session होता है, जब भी हमारा यूट्यूब session होता है तो हम क्या करते हैं बेटा, हम क्या करते हैं, पिछले दिन की क्विजेज के जो टॉप परफॉर्मर्स हैं उनके नाम हम यहाँ अनाउंस करते हैं। कल आ, मुझे लगता है कि शाम सात बजे वाले टेस्ट का मॉक टेस्ट के स्क्रीनशॉट आप लोगों ने शेयर नहीं किए थे, लेकिन रात को जो मैंने क्विज करवाई थी साढ़े दस बजे, जिसमें हमने 100 MCQs डिस्कस किए थे मिनरल न्यूट्रिशन के, उनके स्क्रीनशॉट आप सब लोगों ने मुझसे शेयर कर लिए थे। तो मैं सारे के सारे बच्चों के नाम अनाउंस करता हूं। कल रात को साढ़े दस बजे जो आपका स्पेशल क्लास में 100 MCQs हमने प्रैक्टिस किए मिनरल न्यूट्रिशन के एक्सक्लूसिवली ncert बेस्ड MCQs, उसमें आकाश 99 क्वेश्चंस आपने सही किए, कैकरेट 96, सौम्या 95, उसके बाद अंशुल 91, विजय सिंह 87, और ये बच्चा मेरे ख्याल से शांतनु होगा जिसने मेरा ही नाम लिख रखा है प्रोफाइल पे 87, आरपी 86, शिवम 85, सुनील 84, बैटमैन 84, ऐसे करके ये टॉप 10 स्टूडेंट्स हैं। जो टॉप 10 स्टूडेंट्स आते हैं जिस पर्टिकुलर दिन और वो अपना स्क्रीनशॉट जब हमसे शेयर करते हैं तो मैं आ, कुछ स्पेसिफिक नोट्स भी उन लोगों के लिए अवेलेबल करवा रहा हूँ। डेली बेसिस पर ये काम मैं कर रहा हूँ। तो many many congratulations, many many congratulations and a big round of applause for all of you. और मैं चाहूँगा कि आज जो हमारे टेस्ट हों उन टेस्ट में बाकी सारे के सारे बच्चे भी होल हार्टेडली अपीयर हों, पार्टिसिपेट करें, क्योंकि हम ये टारगेट लेकर चल रहे हैं कि इस महीने के एंड तक हम 6000 NCERT based MCQs plus PYQs plus 2000 MCQs via mock test cover कर लेंगे। इसके बाद बायोलॉजी में कुछ बचता नहीं है। और जो बच्चे शुरू से मेरे साथ जुड़े हुए हैं इस पूरे कोर्स में, जो हमारा 45 दिन का कोर्स चल रहा है, वो बच्चे ये बात अच्छी तरह से जानते हैं कि 20 मेजर यूनिट्स मैं आप लोगों को कंप्लीट करवा चुका हूं। ये ट्वेंटी फर्स्ट यूनिट चल रहा है। इस महीने के अंत तक हम थर्टीएथ यूनिट पर पहुंच जाएंगे, चाहे मुझे क्लासेस थोड़ी डबल करनी पड़े, चाहे कुछ चीज़ें मुझे आपको स्पेशल क्लासेस के जरिए पढ़ानी पड़े। और मैं एफिशिएंटली आपका सिलेबस भी पूरा करवाऊंगा। और जो मेरा कमिटमेंट था कि हम 8000 MCQs biology के सॉल्व करेंगे, वो भी आपको आ, neet की एग्जाम के पहले जिस दिन मैं ऑफिशियली कंक्लूड करूंगा इस बैच को, उस दिन आप सब लोगों के साथ ही अनाउंस करते हुए कंक्लूड करूंगा that we have discussed these much number of questions. ये ये चैप्टर्स हमने पढ़ लिए हैं पूरे के पूरे, एक एक लाइन ncert का एक्सप्लोर कर लिया है। That is my motive. तो जो भी बच्चे साथ में जुड़े हुए हैं वो जानते हैं इस बात को अच्छे से। आप बस आ, पूरी तरीके से एनर्जेटिक एंथुसियास्टिक मैनर में आ, इन सेशंस को अटेंड कीजिए। एज अ पैकेज आप इस session को लीजिए। मॉर्निंग का थ्योरी क्लास भी होता है, थ्योरी क्लास के बाद में आपका तीन बजे का प्रैक्टिस session होता है, फिर आपका साढ़े दस बजे का प्रैक्टिस session होता है, सात बजे आपका मॉक टेस्ट होता है। इसको एक सीक्वेंस में लीजिए, एज अ पैकेज लीजिए इसको। चलिए, so again happy Rakshabandhan to all of you. और अब हम हमारा आज का टॉपिक स्टार्ट करते हैं। आज का जो हमारा टॉपिक है, मैं इसको क्लास को बहुत लंबा न करते हुए, क्योंकि आज त्यौहार है, फेस्टिवल का दिन है, तो आप सब लोग भी कुछ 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 बिजी होंगे, लेकिन कुछ बेसिक्स तो क्लियर कर लेते हैं, जिससे कि कल जब हम इस चैप्टर को पूरा करने की कोशिश करें तो चीज़ें आसान हो जाए। वैसे भी मैंने इसको दो पार्ट्स में डिवाइड किया हुआ है। सो let us start. सब बच्चे रेडी हैं? हाँ बेटा, happy Rakshabandhan to all of you. Priyesh, Sanvi, Arshi, Amar, Raju, Anvika, Navu Benipal, Priyesh, Utsav, Nisha, Anushree, Amin, Nick Verma, और भी जितने बच्चे मुझे दिखाई दे रहे हैं यहाँ पे, धनराज, लक्ष्मी। चलिए let us start, let us start the session. Okay, so photosynthesis in higher plants, ये हमारा आज का टॉपिक है। आ जाओ बेटा, आ जाओ, आ जाओ, आ जाओ, आ जाओ। सारे बच्चे session को लाइक भी कर दें और शेयर भी कर दें जितने बच्चे इसे देख रहे हैं। चलिए अब देखिए photosynthesis का मामला क्या है, कुछ बेसिक चीजें आप समझें। ऑटोट्रॉफ्स और हेटेरोट्रॉफ्स के बारे में तो आप सारे बच्चे जानते ही हैं। वो जो अपना फूड खुद सिंथेसाइज कर सकते हैं या वो जो अपना फूड खुद सिंथेसाइज नहीं कर सकते। तो ग्रीन प्लांट्स जो हैं वो अपना फूड खुद सिंथेसाइज कर लेते हैं, और चूंकि वो अपना फूड खुद सिंथेसाइज कर लेते हैं इसलिए हम उनको किस कैटेगरी में रखते हैं बेटा? ऑटोट्रॉफ्स। बाकी जितने भी ऑर्गेनिज्म हैं प्लेनेट अर्थ पर, आप तो सबको कंक्लूड इसमें इंक्लूड कर लीजिए, वो सारे के सारे डायरेक्टली और इनडायरेक्टली इन्हीं प्लांट्स पर डिपेंडेंट होते हैं। जब मैं कहता हूं डायरेक्टली यानी कि जो हर्बीवोरस कैटेगरी में आते हैं, इवन जो कार्निवोर्स हैं वो भी इनडायरेक्टली प्लांट्स पर ही डिपेंडेंट होते हैं। डिपेंडेंसी उनकी सारी की सारी किस पर है? प्लांट्स पर। आ जाओ बेटा, आ जाओ, जल्दी आ जाओ। सो Let me write down a few things. Green plants, they synthesize their own food and that is why they comes under category of autotrophs. और बाकी जितने भी ऑर्गेनिज्म हैं आपके, रिमेनिंग ऑर्गेनिजम्स, ये जो रिमेनिंग ऑर्गेनिज्म हैं they are dependent on plants. और जब मैं डिपेंडेंट की बात करता हूं तो ये डायरेक्ट डिपेंडेंस भी हो सकता है, इनडायरेक्ट डिपेंडेंस भी हो सकता है। इनको हम किस कैटेगरी में रखें? हेटेरोट्रॉफ्स, करेक्ट। अब आप ये अच्छी तरह से जानते हैं, बिल्कुल बेसिक सी बात बता रहा हूं आपको कि photosynthesis जो है वो बेसिकली एक फिजियोकेमिकल प्रोसेस है। इस पर कई बार सवाल पूछा गया है, आप लोग कंफ्यूज होते हैं कि ये किस तरीके का प्रोसेस है, इसको डिफाइन किस तरीके से करें। लक्ष्मीधर नायक, बिल्कुल बेटा पूरा आशीर्वाद है, तुम सब लोगों के साथ ही है आशीर्वाद, पूरी शुभकामनाएं हैं, बेस्ट विशेज हैं तुम सब लोगों के लिए। तो बिल्कुल ऐसा मत सोचो कुछ भी, जो भी बच्चे session में हैं, अभी जो आ रहे हैं, तीन बजे जो आते हैं, साढ़े दस बजे आते हैं, सबके लिए पूरा आशीर्वाद है and best wishes are always with you, don't worry. So let us come to the point, let us come to the point again. अभी क्या हो रहा है, ये जो आपका photosynthesis है, ये photosynthesis कैसा प्रोसेस है भाई? हमेशा याद रखिए that it is a physiochemical process. और ये जो फिजियोकेमिकल प्रोसेस है आपका photosynthesis का, ये प्रोसेस बेसिकली कर क्या रहा है, what it is doing, मतलब बिल्कुल एकदम थंब रूल की तरह सिंपल करके इसको समझने की कोशिश करें तो ये क्या कर रहा है आपका, it is converting light energy into organic compounds. तो ये सीधे सीधे क्या काम कर रहा है भाई? ये सीधे सीधे आपके लाइट एनर्जी को ऑर्गेनिक कंपाउंड्स में कन्वर्ट कर रहा है। ये इसका बेसिक काम है, है ना। मतलब बिल्कुल सिंप्लीफाइड तरीके से हम अगर इसको समझना चाहें तो that is the meaning of photosynthesis, correct. अब इसका सिग्निफिकेंस और क्या है photosynthesis का, इसको और किस तरीके से सिग्निफाई हम कर सकते हैं। इसके दो बेसिक काम हो गए photosynthesis के। एक तो फूड सिंथेसाइज करना, लेकिन केवल फूड सिंथेसाइज करना ही photosynthesis का कंट्रीब्यूशन नहीं है। इनफैक्ट फूड सिंथेसाइज करने के साथ साथ में ये ऑक्सीजन भी रिलीज करता है, यही प्रोसेस ऑक्सीजन भी रिलीज करता है। तो photosynthesis क्या कर रहा है आपका? Photosynthesis आपका दो काम कर रहा है। सबसे पहला काम, it is actually primary source of all type of food. जितने भी तरह के खाने हैं उनका प्राइमरी सोर्स यही है। जब हम इनडायरेक्ट मैनर में पीछे की तरफ चलते जाएंगे, क्या हुआ बेटा, दिखाई क्यों नहीं दे रहा? पेज को रिफ्रेश करो। और दूसरा, दूसरा it releases oxygen in atmosphere. ये दो इसके काम हो गए, करेक्ट। यहां तक की बातें समझ में आ गई आपको? ये बिल्कुल बेसिक चीजें हैं, बिल्कुल बेसिक चीजें हैं। अब जरा हम इनके अर्ली एक्सपेरिमेंट्स की तरफ मूव करते हैं। ये जो अर्ली एक्सपेरिमेंट्स हैं ये बड़े इंपॉर्टेंट एक्सपेरिमेंट्स हैं और इन पर भी अक्सर आप लोगों से सवाल पूछ लिए जाते हैं। So let us move towards the early experiments. अभी देखिए यहां पर कुछ चीजें आप लोगों के लिए मैं मेंशन कर रहा हूं, सारे बच्चे ध्यान से समझेंगे, अच्छे से समझेंगे, है ना। देखिए photosynthesis कैसा प्रोसेस है आपका, just have a look. It is a physiochemical process, जैसा कि मैंने आपको बताया, by which green plants use light energy, that is solar energy, to synthesize organic compound. Organic compound उनको बनाना है, ग्लूकोज बनाना है बेसिकली, जो बाद में किस में कन्वर्ट हो जाएगा, that later on will be converted into the starch. ठीक है, ये इधर से लाइट एनर्जी आ रहा है, ये कार्बन डाइऑक्साइड आ रहा है, लीव्स ने क्या किया, फूड सिंथेसाइज किया और ऑक्सीजन को रिलीज कर दिया। ये एक सिंपल सा डायग्रामेटिक रिप्रेजेंटेशन आप लोगों को दिखाई दे रहा है, है ना।
चलिए अब आते हैं, photosynthesis is a basis of life on earth. Ultimately all living organisms are dependent on photosynthesis, ये मैं बता ही चुका हूं। It is the primary source of food and releases oxygen in the environment. अब जरा इससे रिलेटेड कुछ एक्सपेरिमेंट्स की तरफ नजर डालते हैं। ये इस चैप्टर का बिल्कुल शुरुआती हिस्सा है और अक्सर इस हिस्से को हम इग्नोर कर देते हैं। इसमें कुछ साइंटिस्ट हैं, इंपॉर्टेंट साइंटिस्ट हैं और कुछ इंपॉर्टेंट एक्सपेरिमेंट्स हैं जिनसे रिलेटेड क्वेश्चंस हमसे अक्सर पूछे जाते हैं। तो एक एक करके पहले हम इनके हिस्टोरिकल बैकग्राउंड को दो दो तीन तीन इंपॉर्टेंट पॉइंट, और डेफिनेटली जो इंपॉर्टेंट पॉइंट हम डिस्कस करने वाले हैं वो केवल ncert के बुलेट पॉइंट्स ही हैं, उसके अलावा कुछ नहीं है। सो कॉन्सेंट्रेट कीजिए। कुंदन बेटा, आशीर्वाद सभी को दे दिया गया है, सामूहिक आशीर्वाद दे दिया गया है सबको, अलग अलग किसी को बोलने की जरूरत ही नहीं है, है ना। चलिए सबसे पहला ये एक्सपेरिमेंट देखिए जिसको हम कहते हैं वेरीगेटेड लीफ एक्सपेरिमेंट। इसमें हम क्या करते हैं, एक पत्ती हमने ली, लीफ, उसके कुछ हिस्से को ब्लैक पेपर से कवर कर दिया, ठीक है, काले रंग के कागज से ढक दिया, काले रंग के कपड़े से ढक दिया, और फिर उसको हमने कहां रख दिया, सनलाइट में, करेक्ट। ये बहुत प्रिमिटिव एक्सपेरिमेंट है, शुरुआती, जब दुनिया को न तो ऑक्सीजन के बारे में पता था, न कार्बन डाइऑक्साइड के बारे में पता था, न photosynthesis क्या चीज होती है, कुछ भी जानकारी नहीं थी, है ना। तो ये बहुत प्रिलिमिनरी और बहुत इनिशियल एक्सपेरिमेंट्स हैं जिनसे कुछ चीजें हमें सीक्वेंशियली पता चलेंगी। आप लोग जरा इस तरफ ध्यान दीजिए सारे के सारे बच्चे। तो इस एक्सपेरिमेंट में क्या किया गया है, ध्यान से देखिए जरा। हमने एक लीफ लिया, उस लीफ के कुछ हिस्से को हमने ढक दिया, कवर कर दिया, करेक्ट, कवर कर दिया किसी काले रंग के कपड़े से, काले रंग के कागज से, और फिर उसको धूप में रख दिया। तो सीधी सी बात है, जो हिस्सा उसका ढका हुआ है उसमें photosynthesis नहीं हो पाएगा। ये तो बात हमें अब पता है कि नहीं हो पाएगा, लेकिन जब ये एक्सपेरिमेंट शुरुआती तौर पर किए गए और जो हिस्सा ढका हुआ नहीं है उसमें photosynthesis होगा, photosynthesis होगा माने कि ग्लूकोज बनेगा। और पौधों में ग्लूकोज किस फॉर्म में स्टोर होता है ये तो आप जानते ही हैं। पौधों में ग्लूकोज फॉर्म होता है, स्टोर होता है स्टार्च के फॉर्म में। तो जब वो स्टार्च के फॉर्म में स्टोर होगा तो अब उस लीफ को हम टेस्ट कर सकते हैं कि लीफ के कौन से हिस्से में स्टार्च बना है, कौन से हिस्से में नहीं बना। उसको आयोडीन से रिएक्ट करवा देंगे तो लीफ का जो हिस्सा ब्लूइश हो जाएगा, iodine gives blue colour with the starch, ये आप सारे के सारे बच्चे जानते हैं, ठीक है ना। देखो अभी किया क्या गया है इसमें, just a minute, just a minute, एक मिनट रुको, अभी अभी एक्सप्लेन किए देता हूं, प्रॉपरली समझा देता हूं, बिल्कुल भी वक्त नहीं लगेगा, चिंता ना करो तुम। हम्म, आओ अब जरा यहां आ जाओ। हमने क्या किया है, सिंपल सा काम क्या किया है, ये एक लीफ है, देखो जरा ध्यान से, है ना। ये एक लीफ हमने ले लिया और इस लीफ में हमने क्या किया, व्हाट वी डिड, इस लीफ का आधा हिस्सा हमने ढक दिया भाई, इस लीफ का आधा हिस्सा हमने ढक दिया। आधा हिस्सा कैसे ढक दिया? किसी काले रंग के कपड़े से ढक दिया। देखो अभी ढक देते हैं इसको, दो मिनट रुक जाओ बस, बहुत बहुत आसान सा एक्सपेरिमेंट है, बहुत ही आसान सा एक्सपेरिमेंट है। ये यहां से लेकर के यहां तक का पूरा हिस्सा हमने ढक दिया, मान लीजिए, एज्यूम कीजिए कि इसको ढक दिया, करेक्ट। जब इस सारे हिस्से को हम ढक देंगे तो सीधी सी बात है photosynthesis तो केवल इस वाले पोर्शन में होगा, ये तो आप समझ ही रहे हैं। ये जो सेगमेंट दिखाई दे रहा है आपको, यहां तो photosynthesis होगा और यहां photosynthesis नहीं होगा। अगर यहां photosynthesis होगा तो सीधी सी बात है इस लीफ के इस वाले हिस्से में क्या सिंथेसाइज होगा भाई, बोलो जरा जल्दी से। इस लीफ के इस वाले हिस्से में क्या सिंथेसाइज होगा? स्टार्च। आ रही है कि नहीं बात समझ में? तो यहां आपका स्टार्च बन गया मान लीजिए, एक मिनट रुकिए। अब लीफ का ये वाला जो हिस्सा है, इस हिस्से में आपका स्टार्च बनना तैयार हो गया। ये लीजिए, ये स्टार्च बना देते हैं यहां पे, दिस इज स्टार्च। ग्लूकोज बना और ग्लूकोज से क्या बन गया? स्टार्च। अब जब इसको सीधे सीधे आयोडीन से रिएक्ट करवाया जाएगा इस लीफ को, तो इसका नतीजा क्या निकलेगा? What will be the outcome when it will be reacted with iodine? जब इसको आयोडीन से हम रिएक्ट करेंगे तो क्या हो जाएगा बेटा? ये पूरा का पूरा हिस्सा आपका कैसा हो जाएगा? नीला। अब आपने काला कपड़ा हटा दिया है, ये और सुनिए, ये काला कपड़ा हटा दिया है आपने, और काला कपड़ा हटाने के बाद में अब आप एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं पूरा का पूरा, तो ये जितना भी हिस्सा है ये सारा का सारा हिस्सा आपका कैसा दिखाई देने लगेगा आपको? डार्क ब्लू, ये आगे वाला हिस्सा। इसको वेरीगेटेड लीफ एक्सपेरिमेंट कहते हैं। बस इतनी सी बात है, कोई इसमें विशेष बात है ही नहीं जो कि समझ में ना आने वाली हो। बोलो, क्लियर है सबको?
बोलो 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 बोलो। आसान है, बड़ा छोटा सा एक्सपेरिमेंट है, बहुत ही आसान सा एक्सपेरिमेंट है, कुछ इसमें ऐसी खास बात है ही नहीं। इस एक्सपेरिमेंट को कहते हैं वेरीगेटेड लीफ एक्सपेरिमेंट। तो चलिए ये कहानी तो खत्म हुई। अब इसके अंदर हमें ये क्लियर हो गया कि ग्रीन पार्ट जो है केवल वहीं पर photosynthesis होगा। अगर आपने किसी ग्रीन पार्ट को कवर कर दिया पूरी तरीके से तो वहां photosynthesis नहीं हो पाएगा। That's all, as simple as that. अब आगे चलते हैं, हाफ लीफ एक्सपेरिमेंट। इस हाफ लीफ एक्सपेरिमेंट में जरा इसको देखिए, इस डायग्राम को देखिए तो आपको समझ में आ जाएगा। हाफ लीफ एक्सपेरिमेंट में हमने क्या किया, एक पत्ती का आधा हिस्सा एक बॉटल में या एक टेस्ट ट्यूब के अंदर डाल दिया और उसको चारों तरफ से कवर कर दिया। इस डायग्राम को देखिए ध्यान से, पूरा प्रॉपरली समझ में आ जाएगा। ये देखिए, इस लीफ का आधा हिस्सा हमने इस बॉटल में डाल दिया है, दिख रहा है आप सब लोगों को। और जब इस लीफ का आधा हिस्सा इस बॉटल में आ गया, ये देखिए, ये आधा हिस्सा इस बॉटल में आ गया। इस बॉटल में हमने क्या डाल रखा है, पोटेशियम हाइड्रोक्साइड, करेक्ट। अब KOH क्या करता है, कार्बन डाइऑक्साइड को एब्जॉर्ब कर लेता है। तो अब इस बॉटल में जो KOH है उसने इस बॉटल के अंदर वाली सारी CO2 को एब्जॉर्ब कर लिया। जब CO2 को सारी को एब्जॉर्ब कर लिया तो पत्ती के इस वाले हिस्से को CO2 available नहीं हो रहा, इस वाले हिस्से को CO2 available हो रहा है। एक हिस्से को कार्बन डाइऑक्साइड मिला, दूसरे को नहीं मिला। अब जब इसको हम बाहर निकालेंगे, चेक करेंगे, सनलाइट में रख देंगे, तो ये जो बाहर वाला हिस्सा है बेटा, इसके अंदर तो आपका ग्लूकोज और स्टार्च सिंथेसाइज हो जाएगा, यानी photosynthesis हो जाएगा। इस वाले हिस्से में photosynthesis नहीं हो पाएगा, और वो इस वजह से नहीं होगा क्योंकि कार्बन डाइऑक्साइड इसको नहीं मिला। तो ये जो दो एक्सपेरिमेंट हम लोगों ने किए, इन दो एक्सपेरिमेंट से हमें क्या चीज समझ में आई बेटा? देखो, part of a leaf is enclosed in a test tube containing potassium hydroxide soaked cotton, the other half is exposed to air, और इसको कुछ देर के लिए हम लोग कहाँ रख देते हैं, लाइट में। अब स्टार्च के लिए इसको टेस्ट करते हैं तो जो एक्सपोज्ड पार्ट है वो तो पॉजिटिव होता है और जो टेस्ट ट्यूब में होता है वो नेगेटिव। इससे हमें पता चलता है कि साहब कार्बन डाइऑक्साइड भी ज़रूरी है photosynthesis के लिए। ये दो एक्सपेरिमेंट थे जिन्होंने इनिशियली इंडिकेट किया, इनिशियली इंडिकेट किया कि आपके photosynthesis के लिए लाइट भी चाहिए, ग्रीन पार्ट भी चाहिए और कार्बन डाइऑक्साइड भी चाहिए। तीन चीजें चाहिए। ये सारी चीजें क्लियर हैं कि नहीं? प्लीज रिस्पॉन्ड फास्ट, जल्दी से बोलो बेटा। इसके बाद हम कुछ और सिग्निफिकेंट एक्सपेरिमेंट्स की तरफ मूव करेंगे। Please respond fast, please respond fast, जल्दी से जल्दी से जल्दी से जवाब देंगे सारे बच्चे।
वेरी गुड, चलिए अब आगे चलते हैं। अब सबसे पहला इंपॉर्टेंट और सिग्निफिकेंट एक्सपेरिमेंट आता है photosynthesis में, जोसेफ प्रिस्टले का एक्सपेरिमेंट। ये 1770 का एक्सपेरिमेंट है, यानी आज से लगभग लगभग 250 साल पुराना एक्सपेरिमेंट हो गया, 250 साल पहले। उस वक्त न तो ऑक्सीजन के बारे में पता था लोगों को, न साइंटिफिक नॉलेज था, न जेनेटिक्स की जानकारी थी, कुछ पता नहीं था। उस वक्त जोसेफ प्रिस्टले ने यह एक्सपेरिमेंट किया। photosynthesis वगैरह के बारे में मतलब कुछ नहीं, जीरो नॉलेज था, आप तो ये मान के चलो कुछ किसी को कुछ पता था ही नहीं। जल्दी जल्दी समझ लो इनको, जिससे बेसिक्स क्लियर हो जाएं। तो जोसेफ प्रिस्टले ने जो एक्सपेरिमेंट किया उसमें क्या हुआ, उसने ये देखो एक बेल जार जो आपको दिखाई दे रहा है, इस डायग्राम को देखो जरा, उसने एक बेल जार का इस्तेमाल किया, ये देखिए। अब इसके अंदर उसने एक मोमबत्ती जला दी। अब आज तो हमें ये जानकारी है सारे के सारे लोगों को कि ये जो कैंडल है ये एक्चुअली ऑक्सीजन को यूज करता है, और अगर आपने चारों तरफ से उसको बंद कर दिया तो थोड़ी देर में ये कैंडल बुझ ही जाना है। You know it very well, आप जानते हैं इस बात को। अच्छा, अब ये जो कैंडल जल रहा है इसके साथ में इसने एक चूहा रख दिया। देखा यह गया कि ये कैंडल भी बुझ गई और चूंकि ऑक्सीजन अवेलेबल नहीं है तो ये चूहा भी मर गया। सीधी सी बात है, आज तो आपको ये बिल्कुल सिंपल सा एक्सपेरिमेंट लग सकता है, लेकिन आज से 250 साल पहले it was a very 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 significant test, ठीक है ना। अब इसने क्या किया, तीसरी बार में इस कैंडल और इस चूहे के साथ में एक छोटा सा पौधा भी इस बेल जार में रख दिया, that was a mint plant. और अब इसने ये देखा कि ये न तो कैंडल जो है बुझ रही है और न ही ये चूहा मर रहा है। इस एक्सपेरिमेंट से देखो बहुत प्रिमिटिव बातें थी, उस वक्त कुछ पता नहीं था, किसी को भी कोई जानकारी नहीं थी कि क्या चीजें हो रही हैं, कैसे हो रहा है काम। लेकिन प्रिस्टले ने क्या कंक्लूड किया इस एक्सपेरिमेंट से कि कैंडल के जलने की वजह से या चूहे की प्रेजेंस की वजह से एयर में कुछ ना कुछ कंटेमिनेशन तो होता है, ठीक है। तो जब कैंडल जल रहा था और उसमें चूहा रखा गया था तो दोनों की डेथ हो गई। कैंडल के जलने की वजह से अकेला चूहा रखा गया उसकी भी डेथ हो गई, केवल कैंडल था, कैंडल बुझ गया, दोनों रखे गए, कैंडल बुझ गया, चूहा मर गया। यानी कि ये दोनों ही चीजें एनवायरमेंट में जो एयर है उसको किसी न किसी मैकेनिज्म से कंटेमिनेट कर रहे हैं। कैसे कंटेमिनेट कर रहे हैं ये उसे नहीं पता था। क्लियर? अच्छा, फिर उसने एक पौधा भी रख दिया इसमें। जब पौधा उसने रख दिया तो वो इस कंक्लूजन पर आया कि ये पौधा किसी न किसी किसी तरीके से इस कंटेमिनेटेड एयर को फ्रेश कर रहा है या इसको प्योरीफाई भी कर रहा है। यानी बहुत बेसिक, बहुत आधारभूत चीजें जो हैं वो इस एक्सपेरिमेंट से पता चली।
He concluded that burning a candle और ब्रीदिंग एनिमल डैमेजेस the air, यानी हम सांस लेते हैं तो हम हवा को डैमेज कर रहे हैं, उसको नुकसान पहुंचा रहे हैं। अब उसने जैसे ही मिंट प्लांट रखा, he found that the mouse stayed alive and the candle continued burn. जब मिंट प्लांट रख दिया गया तो वो चूहा भी जिंदा रहा और मोमबत्ती भी बहुत देर तक जलती रही। तो इससे क्या नतीजा निकाला उसने कि प्लांट्स जो हैं वो रिस्टोर करते हैं एयर को, चाहे हम उसे कंटेमिनेट कर रहे हों चाहे कैंडल कंटेमिनेट कर रहे हों। यानी प्राइमरीली हम कंटेमिनेशन कॉज कर रहे हैं और प्लांट्स उसको प्योरीफाई कर रहे हैं। सिंपल सा एक्सपेरिमेंट था, पहला एक्सपेरिमेंट प्रिस्टले का। कोई कंफ्यूजन किसी को? कोई कंफ्यूजन किसी को? जल्दी से बोलो बेटा, जल्दी से, प्लीज रिस्पॉन्ड फास्ट, जिससे मैं आगे चलूं, क्योंकि मैं आज आपको कम से कम ये है कि थाइलाकॉइड और ग्रेना और ये सारी चीजें जो बेसिक जो है एक बार समझा दूं, तो उसके लिए मुझे एक्सपेरिमेंट वाला सेगमेंट जल्दी कंक्लूड करना पड़ेगा। So please respond, please respond, please respond, clear. चलिए, अब ये तो प्रिस्टले का एक्सपेरिमेंट हो गया। अब प्रिस्टले के एक्सपेरिमेंट के बाद इसी एक्सपेरिमेंट को थोड़ा सा मॉडिफाई किया, इसी एक्सपेरिमेंट को थोड़ा सा और मॉडिफाई किया गया, और मॉडिफाई कैसे किया गया मैं बताता हूं आपको। These are the experiments by Hahn Ingenhousz. इन्होंने क्या किया, सेम एक्सपेरिमेंट को एक बार तो अंधेरे में रखा और एक बार लाइट में। भाई प्रिस्टले ने तो क्या किया था, बेल जार के अंदर रख दिया। अब बेल जार में पहले उसने मोमबत्ती जलाई, फिर चूहा रखा, दोनों रखे, फिर उसके बाद पौधा रखा। लेकिन उसने जो एक्सपेरिमेंट किया प्रिस्टले ने, that entire experiment was being conducted in sunlight. Ingenhousz ने क्या किया, सबसे पहले एक बार के लिए उस पूरे एपरेटस को अंधेरे में और फिर एक बार के लिए उस पूरे एपरेटस को लाइट में रखा। उसने उसको थोड़ा सा एडवांस कर दिया, थोड़ा सा मॉडिफाई कर दिया। बैबली बेटा, कौन से पहली बार की बात कर रहे हो? पहली बार में तो केवल रखा था उसने, जो जैसे ही रख दिया वैसे ही फोटो खींच ली उसकी। जो पहला जार तुम देख रहे हो ना, उसमें एक मोमबत्ती जल रही है, एक चूहा है, तो मोमबत्ती जलाई, चूहा और जार रखा ऊपर और उसकी फोटो खींच ली, वो फोटो देख ली तुमने। दूसरी फोटो है कि ये रखे जाने पर हुआ क्या, वो मर गए दोनों। सिंपल सी चीजें हैं यार, इसमें कहाँ कॉम्प्लिकेशन में जा रहे हो तुम, है ना। <laughs> चलो अब देखो, इसने एक बार अंधेरे में रखा और एक बार लाइट में। अंधेरे और लाइट में रखने से इसको एक और नई चीज पता चली कि प्रिस्टले जो कह रहा है वो बात तो ठीक है। प्रिस्टले ये कह रहा है कि हम एयर को कंटामिनेट करते हैं, पौधे उसको प्योरीफाई करते हैं, लेकिन पौधे उसको प्योरीफाई केवल तब कर सकते हैं जब वो लाइट में हो।
अंधेरे में पौधे उसे प्योरीफाई नहीं कर सकते, तो ये एक नई बात पता चली। It was a new invention, एक नई डिस्कवरी थी, एक नई चीज एड ऑन हुई। आ रही है कि नहीं बात समझ में? ये दूसरी बात पता चली। अच्छा, दूसरा फिर उसने एक और मजेदार काम किया कि sunlight is essential to be plant for purifying the air founded by burning candle. ये तो सब हो ही गया सारा का सारा। इसके बाद एक्वेटिक प्लांट्स के साथ उसने ये एक्सपेरिमेंट रिपीट किया। एक्वेटिक प्लांट यानी जो पानी के अंदर ग्रो करते हैं। और यही एक्सपेरिमेंट जब उसने एक्वेटिक प्लांट के साथ किया तो उसे क्या पता चला, ये देखो, in bright sunlight small bubbles were formed around green parts while in dark they did not. ये देखो, ये दिख रहे हैं आपको ग्रीन प्लांट में। अगर ब्राइट सनलाइट होती है तो एक्वेटिक प्लांट जो है उसका जो ग्रीन पोर्शन है, हरा वाला हिस्सा है, उसके चारों तरफ छोटे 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 बबल्स दिखाई देते हैं। डार्क में ये बबल्स जनरेट नहीं होते। तो एक और चीज ऐड हो गई। देखो सीक्वेंस में चल रही हैं सारी चीजें। सबसे पहले हमने लीफ वाला एक्सपेरिमेंट किया, उससे हमें क्या पता चला कि साहब photosynthesis के लिए लाइट भी चाहिए, photosynthesis के लिए कार्बन डाइऑक्साइड भी चाहिए और photosynthesis के लिए ग्रीन पार्ट भी होना चाहिए पौधे का। एक बात। फिर प्रिस्टले का एक्सपेरिमेंट आया। प्रिस्टले ने यह कहा कि हम एयर को कंटेमिनेट करते हैं और पौधे एयर को फ्रेश करते हैं, या हम कहें कि उसको प्योरीफाई करते हैं। फिर प्रेस्ले के बाद इंगनहाउस का एक्सपेरिमेंट आया तो इंगनहाउस ने उसी को मॉडिफाई कर दिया और मॉडिफाई करके ये बताया कि ये प्योरिफिकेशन पौधे केवल तभी कर सकते हैं जबकि लाइट हो, अगर लाइट नहीं हो तो नहीं कर सकते। और इसके लिए दो तरह के एक्सपेरिमेंट किए। वो दो तरीके की चीजें क्या थी, पहले उस एपरेटस को डार्क में रखा, फिर उसको लाइट में रखा। करेक्ट? मेरे ख्याल से इस एक्सपेरिमेंट में भी कोई परेशानी नहीं है, बड़ा सिंपल सा एक्सपेरिमेंट है ये भी। Later on, he identified that these bubbles to be of oxygen. Thus, he showed that only the green part of plants has the ability to release oxygen. केवल ग्रीन पार्ट जो है वही ऑक्सीजन रिलीज कर सकता है। ये दो एक्सपेरिमेंट क्लियर हैं। चलिए अब आगे चलते हैं। अब आते हैं experiments by Julius von Sachs. Julius von Sachs ने यह प्रूव किया कि glucose is produced when plants grown and is usually stored as starch. इससे पहले यह भी पता नहीं था, जूलियस वॉन सैक से पहले यह भी नहीं पता था कि कुछ चीज बनती भी है कि नहीं बनती है। उससे पहले की कहानी तो केवल इतनी थी कि एयर कंटेमिनेट हो रहा है या तो एयर प्योरीफाई हो रहा है, और कुछ पता नहीं था। वॉन सैक का जो एक्सपेरिमेंट है उस एक्सपेरिमेंट में सबसे पहली बार यह इंडिकेट किया गया, सबसे पहली बार यह प्रूव किया गया कि इस प्रोसेस में ग्लूकोज बनता है that later on is converted into starch. क्या किया गया साहब देखिए, have a look.
वॉन सैक ने प्रूव किया कि chlorophyll is located in special bodies, जिनको आज हम क्लोरोप्लास्ट के नाम से जानते हैं। Glucose is made in the green plants of the plant. Plant के जितने भी ग्रीनर पोर्शंस होंगे वहां ग्लूकोज बनेगा। कौन बनाएगा? क्लोरोफिल। और क्लोरोफिल कुछ स्पेशल स्ट्रक्चर्स में प्रेजेंट होता है। इन स्पेशल स्ट्रक्चर्स को हम क्या कहते हैं? क्लोरोप्लास्ट। स्पेशल बॉडीज में प्रेजेंट होता है जिनको हम कहते हैं क्लोरोप्लास्ट। अब यहां एक और इंपॉर्टेंट और इंटरेस्टिंग एक्सपेरिमेंट आता है। इस एक्सपेरिमेंट को समझना आप सारे बच्चों के लिए बहुत जरूरी है। देखिए जरा ध्यान से। अब यहां तक तो हमें केवल इतना ही पता था कि साहब photosynthesis के लिए लाइट चाहिए, कार्बन डाइऑक्साइड चाहिए, हरा वाला हिस्सा चाहिए, ग्रीन पोर्शन चाहिए प्लांट का। ये तीन चीजें तो हमें पता लग गई थी। हमें यह भी पता लग गया था प्रिस्टले के एक्सपेरिमेंट से कि पौधे जो हैं वो प्योरीफाई करते हैं, हम कंटेमिनेट करते हैं। हमें यह भी पता चल गया था कि प्योरिफिकेशन का प्रोसेस पौधे केवल तब कर सकते हैं जब लाइट हो। हमें यह भी पता चल गया था कि ग्रीनर पार्ट्स जो हैं वो लाइट में कोई गैसियस सब्सटेंस रिलीज करते हैं जो बबल्स के फॉर्म में डिपॉजिट हो जाता है, है ना। और फिर वॉन सेक ने यह बता दिया था कि ये लाइट की प्रेजेंस में एक्चुअली ग्लूकोज बनता है, बाद में ग्लूकोज स्टार्च में कन्वर्ट हो जाता है। अब यहां एक बहुत इंटरेस्टिंग एक्सपेरिमेंट होता है, जरा इसकी तरफ ध्यान दीजिए, हैव अ लुक। ये एक्सपेरिमेंट किसने किया पहले तो ये देख लो। ये एक्सपेरिमेंट किया हुआ है टी डब्ल्यू एंगलमैन का। He split the light using a prism into spectral components and illuminated a green algae that is Cladophora placed in a suspension of aerobic bacteria. ध्यान से देखिए, इस एक्सपेरिमेंट को ध्यान से समझिए। उसने क्या किया, एक एल्गी लिया क्लेडोफोरा, ठीक है, और इस क्लेडोफोरा के ऊपर उस, इसको लाइट में रखा, लेकिन इसने केवल लाइट में नहीं रखा, इसने प्रिज्म का इस्तेमाल किया और प्रिज्म का इस्तेमाल करके लाइट को स्प्लिट कर दिया। देखिए जरा ध्यान से, ये लाइट इधर से आ रही है, इस प्रिज्म ने लाइट को स्प्लिट कर दिया और जब लाइट को स्प्लिट कर दिया तो स्पेक्ट्रम बन गया, आप जानते हैं VIBGYOR, violet, indigo, blue, green, yellow, orange और रेड। इधर से आप चलेंगे और ये वी से स्टार्ट होंगे और आर पर आ जाएंगे। यानी कि ये जो एल्गी था आपका क्लेडोफोरा, इस एल्गी के एक पोर्शन पर ब्लू वाले लाइट आ रहा था, एक पर आपका ग्रीन आ रहा था, कहीं येलो आ रहा था, कहीं ऑरेंज आ रहा था और कहीं रेड आ रहा था। इस सीक्वेंस में इस पर लाइट पड़ रहा था। अच्छा, साइमल्टेनियसली उसने क्या किया, जहां ये एक्सपेरिमेंट चल रहा था वहां एरोबिक बैक्टीरिया का सस्पेंशन डाल दिया। ऐसा बैक्टीरिया जो कि ऑक्सीजन यूटिलाइज करता है, उनका सस्पेंशन डाल दिया। तो अब उसने क्या देखा साहब, उसने ये देखा कि सबसे ज्यादा एरोबिक बैक्टीरिया इकट्ठे हुए हैं यहां और यहां।
इसका मतलब ये हुआ कि सबसे ज्यादा ऑक्सीजन या सबसे ज्यादा गैस किसने प्रोड्यूस की है, इस वाले क्लेडोफोरा ने या इस वाले क्लेडोफोरा ने? और ये वाला क्लेडोफोरा यानी कि जिसके पास कौन सा लाइट आ रहा था, ब्लू, ये वाला क्लेडोफोरा जिसके पास कौन सा लाइट आ रहा था, रेड। यानी सबसे ज्यादा photosynthesis कहां होता है, ब्लू में और रेड लाइट में। इस एक्सपेरिमेंट से ये प्रूव हुआ। एक बार बोलो बेटा, सारे बच्चे रिस्पॉन्ड करो एक बार कि क्लियर है या नहीं मामला। Please respond fast, please respond fast. यहां तक की कहानी क्लियर है कि नहीं? एंगलमैन का एक्सपेरिमेंट साधारण सा एक्सपेरिमेंट है, कोई ऐसी विशेष बात इसमें है नहीं। Please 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 respond. Zeba, Shivam, Shreyan, Chinki, Sanjana, Balbir, Diamond और बाकी सारे के सारे बच्चे, बाकी सारे के सारे बच्चे। गुड। तो ये याद रह जाएगा आपको, ये पॉइंट्स याद रखने बेहद जरूरी हैं। सबसे पहला एंगलमैन ने एक्सपेरिमेंट किस पर किया? ग्रीन एल्गी पर, जिसका नाम था क्लेडोफोरा। दूसरी चीज उसने किया क्या, उसने जो लाइट आ रही थी उसको प्रिज्म से स्प्लिट कर दिया। क्लेडोफोरा एल्गी के साथ में उसने एरोबिक बैक्टीरिया का सस्पेंशन इस्तेमाल किया। अब इस पूरे एक्सपेरिमेंट के बाद पता यह चला कि एरोबिक बैक्टीरिया का सस्पेंशन सबसे ज्यादा क्लेडोफोरा के उस हिस्से पर इकट्ठा होता है जो या तो ब्लू लाइट से एक्सपोज्ड था या फिर आपके रेड लाइट से एक्सपोज्ड था। इसका मतलब इन दोनों तरीके की लाइट्स में photosynthesis सबसे ज्यादा होता है। करेक्ट। चलिए अब आगे मूव करते हैं, आगे मूव करते हैं। The bacteria were used to detect the site of O2 evolution. He observed that bacteria accumulated mainly in the region of blue and red light of the split spectrum. It was first described action spectrum of photosynthesis. इसको हम पहला एक्शन स्पेक्ट्रम कंसीडर कर सकते हैं। इससे पहले इस तरीके का कोई एक्सपेरिमेंट नहीं किया गया था। It resembles the absorption spectra of chlorophyll A and B. ये क्लोरोफिल ए और बी क्या चीजें हैं, इनके बारे में अभी कुछ देर में हम लोग डिस्कस करेंगे। आगे चलते हैं। By the middle of 19th century, it was discovered that plant use light energy to make carbohydrate from CO2 and H2O. अब यानी लगभग लगभग 1850-60 के आसपास तक ये लगभग क्लियर हो गया था कि प्लांट्स CO2 use करते हैं, water use करते हैं, सनलाइट की प्रेजेंस में ये कार्बन डाइऑक्साइड और water मिलकर के क्या बना देते हैं आपका ग्लूकोज। करेक्ट।
Now the empirical equation for the process of photosynthesis will be CO2 plus H2O light CH2O and O2. यहां ये जो CH2O है ये किसको रिप्रेजेंट कर रहा है? कार्बोहाइड्रेट को। ये रिएक्शन एज इट इज आपके ncert में दिया हुआ है, सारे के सारे बच्चे इस रिएक्शन को गौर से देख लें और याद कर लें। Carbon dioxide plus water in the presence of light forms CH2O। अब देखिए एक्चुअली ये क्या है, एम्पेरिकल इक्वेशन है, इसकी तरफ भी ध्यान दीजिए। एम्पेरिकल इक्वेशन का मतलब है इसमें आपको रेशियो प्रॉपर दिखाई दे रहा है। आप जानते हैं अच्छे से रेशियो होता है C N H two N O N, किसी भी मोनोसैकेराइड का रेशियो यही होता है जो एम्पेरिकल फॉर्मूला है। ग्लूकोज आप लिखते हैं वो क्या होता है, C six H twelve O six. तो यहां जो लिखा हुआ है सी एच टू ओ, ये बेसिकली इसी को रिप्रेजेंट कर रहा है या किसी भी और तरह के ग्लूकोज कार्बोहाइड्रेट को रिप्रेजेंट कर रहा है। Now the experiment conducted by von Neel. अब यहां एक और इंपॉर्टेंट बात सामने आई, इसको भी ध्यान से समझना बच्चों, एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज है जो कि आपको समझ में आनी चाहिए। जस्ट अ मिनट, अरे बेटा रुको आदित्य, पहले क्लोरोप्लास्ट तो समझ लो बेटा, ल्यूकोप्लास्ट पर बाद में आएंगे, ऐसे नहीं होता, सीक्वेंस में आपको सारी चीजें समझनी होती हैं, so please try to understand. अभी देखिए इसमें एक बड़ा मजेदार और बड़ा इंटरेस्टिंग एक्सपेरिमेंट हुआ, उस इंटरेस्टिंग एक्सपेरिमेंट के बारे में थोड़ी सी जानकारी लीजिए। अभी तक हमने क्या देखा, in the mid of nineteenth century हमें क्या चीजें पता चल गई थी। हमें यह पता चल गया था कि साहब कार्बन डाइऑक्साइड एंड, इसको मैं दूसरे कलर से लिखता हूं, H two O, carbon dioxide and H two O, they actually gives rise to C six H twelve O six plus. अब सवाल यह है कि मैं इस ऑक्सीजन को ध्यान से देखना बेटा, इसको बात को समझने की कोशिश करना जो मैं आपको बता रहा हूं, कि इस ऑक्सीजन को हम ये लिखें या इस ऑक्सीजन को हम ये लिखें। मैंने ये कलर इसलिए अलग-अलग लिखे हैं जिससे आपको कहानी अच्छे से समझ में आए। कहने का मतलब यह है कि कार्बन डाई और कार्बन डाइऑक्साइड और water मिले, इन दोनों ने मिलकर के आपका ग्लूकोज बनाया है ना, और ग्लूकोज के बाद ये ऑक्सीजन रिलीज हुआ। मैंने इस ऑक्सीजन को दो अलग-अलग कलर्स में क्यों लिखा है, क्योंकि अभी तक हमें यह जानकारी नहीं थी, we were not aware of the fact कि ये जो ऑक्सीजन रिलीज हो रहा है साथ में, ये ऑक्सीजन इस कार्बन डाइऑक्साइड से आया है या ये ऑक्सीजन इस water वाला ऑक्सीजन है, हमें जानकारी नहीं थी।
प्लीज ट्राई टू अंडरस्टैंड कि ये जो ऑक्सीजन रिलीज हो रहा है, ये ऑक्सीजन इस कार्बन डाइऑक्साइड का हिस्सा है, मतलब कार्बन डाइऑक्साइड वाला ऑक्सीजन आ रहा है या water वाला ऑक्सीजन आ रहा है, इसके बारे में हमें पता नहीं था। तो मैंने ये ऑब्लिक लगा के दो अलग कलर्स में इसीलिए मेंशन किया है जिससे हमें ये पता चल सके कि एग्जैक्टली ये ऑक्सीजन कौन सा है। मतलब ऑक्सीजन कार्बन डाइऑक्साइड वाला इस्तेमाल हो रहा है या ऑक्सीजन आपका water वाला इस्तेमाल हो रहा है। इसके लिए बेटा बैलेंस नहीं कर रखा है, it is not a balanced reaction. Please try to understand, हम केमिस्ट्री नहीं पढ़ रहे हैं, हम बायोलॉजी पढ़ रहे हैं, हमें रिएक्शंस बैलेंस नहीं करने हैं, बैलेंस करने की कोई जरूरत भी नहीं है। आप इसको सिंपली यूं समझ लें, कार्बन डाइऑक्साइड और water मिलकर के ग्लूकोज बनाएंगे और ऑक्सीजन रिलीज होगा। मैं इसकी जगह ग्लूकोज भी लिख देता हूं तो आपको शायद और ज्यादा आसानी से समझ में आए, जिससे आपको बैलेंस करने की दिक्कत ही ना आए। इसको सिंपली आप ग्लूकोज लिख दीजिए, ये लीजिए, सो ही काम हो जाएगा, बात खत्म हो गई। बैलेंस में और करना हो तो कर लो, सिक्स कार्बन डाइऑक्साइड, ये अभी अपने को इस प्रोसेस में नहीं जाना है। प्लीज ट्राई टू अंडरस्टैंड जो मैं समझा रहा हूं। मैं केवल ये बताना चाह रहा हूं कि ये ऑक्सीजन कैसे रिलीज होगा, ये ऑक्सीजन कहां से रिलीज होगा, किस मेथडोलॉजी से रिलीज होगा, करेक्ट। तो इसके लिए जो एक्सपेरिमेंट कंडक्ट किया गया, that is the experiment of von Neel. इन्होंने पर्पल और ग्रीन बैक्टीरिया में कुछ एक्सपेरिमेंट कंडक्ट किए, पर्पल और ग्रीन बैक्टीरिया में। और पर्पल और ग्रीन बैक्टीरिया में जब एक्सपेरिमेंट कंडक्ट किए, नमस्ते बेटा नमस्ते, आ जाओ। पर्पल और ग्रीन बैक्टीरिया में जब ये एक्सपेरिमेंट कंडक्ट किए तो क्या था, देखो रिएक्शन ये था जो आपके ncert में दे रखा है, H two A, H two A का मतलब हो गया हाइड्रोजन डोनर, और ये कार्बन डाइऑक्साइड लाइट, तो two A C H two O और एच टू ओ। हमारा बेसिक क्वेश्चन यही था कि इस एच टू ओ में जो ऑक्सीजन आ रहा है वो कहां से आ रहा है। अब आगे चलो, in green plants the H two O is the hydrogen donor and is oxidised into oxygen. यानी कि ग्रीन प्लांट्स में जो एक्चुअली ऑक्सीजन रिलीज होगा फोटोसिंथेटिक रिएक्शन के बाद, वो ऑक्सीजन पानी से आने वाला ऑक्सीजन है। उस ऑक्सीजन को प्रोवाइड करने वाला सब्सटेंस कौन है? Water. कार्बन डाइऑक्साइड से वो ऑक्सीजन नहीं आ रहा है, करेक्ट।
अब आगे चलिए, Purple and green sulfur bacteria use H2S as H donor, so oxidation product is sulfur or sulfate and oxygen is not produced. ये भी आपने पढ़ रखा है, सिंपल सी बात है। Thus he inferred that oxygen evolved by green plant come from H2O, not from CO2. This was later proved by radioisotope techniques also. तो वॉन नील ने जो एक्सपेरिमेंट किया उसने क्या किया, उसने सेम रिएक्शन में H2O की जगह कुछ और ले लिया। देखिए जरा what he did, उसने क्या किया, H2O की जगह उसने ले लिया H2S, ठीक है ना, जो आजकल सल्फर बैक्टीरिया या ये जो एल्गी वगैरह करते हैं। तो H2S जब इस्तेमाल किया गया तो बाई प्रोडक्ट आपका ऑक्सीजन नहीं था। अब ध्यान से सुनना, यहीं से सारी चीज क्लियर हो जाएगी। ये बाई प्रोडक्ट था। अब इस बाई प्रोडक्ट को जब हम देख रहे हैं तो हमें सीधे सीधे क्या पता चल गया कि ये H2S जो है ये हाइड्रोजन डोनर भी है, पॉइंट वन एंड पॉइंट टू, ये जो S है यही as a by product release होता है। अब अगर आप इसकी जगह water ले लेंगे तो इसका मतलब हमें ये ऑक्सीजन कौन सा मेंशन करना चाहिए बेटा, ऑरेंज वाला या व्हाइट वाला? Please respond. ऊपर वाले रिएक्शन में ये ऑक्सीजन ये वाला रिप्रेजेंट करें कि ये वाला, किस कलर से लिखें ऊपर वाले ऑक्सीजन को? आपको अगर मेरी बात समझ में आ गई तो जल्दी बताइए, जल्दी बताइए। बिल्कुल ठीक बात है, व्हाइट वाला, क्योंकि ऑक्सीजन कौन प्रोवाइड कर रहा है भाई? Water. ये लीजिए। तो ये वॉन नील का एक्सपेरिमेंट था सिंपल सा, और ये इनिशियल एक्सपेरिमेंट थे। इन सारे एक्सपेरिमेंट्स पर सवाल पूछे जाते हैं बेटा, आपको इनके बारे में जानकारी सारे बच्चों को होनी चाहिए। फाइनली अगर हमें रिएक्शन लिखना हो, इसको पूरे को बैलेंस करके ही लिखना हो तो हम कैसे लिखेंगे, अब देखिए जरा। अब हम इसको यूं लिखेंगे, six C O two plus twelve H two O resulting in resulting in C six H twelve O six plus six H two O plus oxygen. समझ में आ रही है कि नहीं बात आप लोगों को? ये कुछ मामला क्लियर हुआ कि नहीं? Please respond fast, please respond fast.
ये आपका कंप्लीट रिएक्शन हो गया। So I hope it is clear to all of you. हाँ हाँ बिल्कुल बिल्कुल, लाइट तो होगा ही भाई, लाइट के बिना तो कोई काम हो ही नहीं सकता, लाइट तो प्रेजेंट होगा ही, वो आप लिखें चाहे ना लिखें, दैट इज क्लियर। यहां तक का मामला क्लियर है कि नहीं मुझे ये बताइए, यहां तक क्लैरिटी है कि नहीं सारे बच्चों को? लक्ष्मीधर, जेबा, सानवी और बाकी सब बच्चे, क्योंकि अब मुझे कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें आप लोगों से डिस्कस करनी है। मैं कुछ आप लोगों से ये शेयर करना चाहता हूं कि एग्जैक्टली photosynthesis का मैकेनिज्म जो हम पढ़ेंगे उसकी लोकेशन के बारे में आपको एक बार के लिए प्रॉपर जानकारी मिल जाए। So let me go to the next point, where does photosynthesis takes place. अब जरा ध्यान से सारे के सारे बच्चे इधर थोड़ी देर सारी चीजों को छोड़ करके मैं सीक्वेंस में कुछ चीजें आपको बताता हूं। मुझे सीक्वेंस में कुछ डायग्राम्स बनाने पड़ेंगे आप लोगों को समझाने के लिए। चलिए साहब, हम क्या करते हैं, सबसे पहले बनाते हैं एक पेड़। देखो ये कोई पेड़ है और ये इस पेड़ के ऊपर कुछ पत्तियां लगी हुई हैं। ध्यान से देखना बेटा सारे के सारे।
करेक्ट। अब हम देखो एग्जैक्ट लोकेशन तक पहुंचेंगे, बड़े स्ट्रक्चर से छोटे स्ट्रक्चर की तरफ मूव करते करते आखिरी फोटो सिस्टम तक जाएंगे। तो इस डायग्राम को एक बार सारे बच्चे अच्छे से समझ लेना। अब हमने क्या किया, यहां से एक लीफ ले लिया, we have taken a leaf. ये लीजिए साहब, एक लीफ हमने यहां से ले लिया। अब आप अच्छी तरह से जानते हैं कि लीफ में क्या होती हैं, मीजोफिल सेल्स होती हैं। You are well aware of the fact that there are mesophyll cells in the leaf. अब हमने इसमें बना दिए मीजोफिल सेल, देखो ध्यान से, हैव अ लुक। इसी टाइप के मीजोफिल सेल होते हैं, और भी चीजें होती हैं, लेकिन मैं केवल मीजोफिल सेल्स बना रहा हूं। ये मीजोफिल सेल बना दिए हमने। अब हम किसी एक मीजोफिल सेल को बाहर निकाल लेते हैं, एक मीजोफिल सेल को हम बाहर निकाल लेते हैं। चलिए, ये आपका मीजोफिल सेल है, ठीक है ना। एक मीजोफिल सेल बाहर निकाल लेते हैं, एक मिनट रुकिए जरा। इस मीजोफिल सेल में एक बार मैं लेबल भी करता जाऊं साथ साथ में, वरना आप लोगों को लगेगा क्या क्या चीजें बनती जा रही हैं। रुको, अब इस मीजोफिल सेल के अंदर क्या होता है आप अच्छी तरह से जानते हैं सारे के सारे बच्चे। क्या होता है भाई मीजोफिल सेल के अंदर? बोलो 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 जल्दी बोलो।
क्या होता है? जल्दी बोलो, जल्दी बोलो, जल्दी बोलो, जल्दी बोलो, जल्दी बोलो। मीजोफिल सेल के अंदर क्या होता है? Please respond, please respond. What is found in mesophyll cell? Zeba, बहुत अच्छे। ये है आपका chloroplast, double membrane bound structure है क्लोरोप्लास्ट। अब हम क्या करते हैं, क्लोरोप्लास्ट को बाहर निकाल लेते हैं, चलिए, और क्लोरोप्लास्ट का स्ट्रक्चर डिटेल में पढ़ते हैं। Let us take a chloroplast out. ये आपका क्लोरोप्लास्ट है। क्लोरोप्लास्ट के अंदर क्या होते हैं ये आप जानते ही हैं सारे के सारे बच्चे। क्या होता है क्लोरोप्लास्ट के अंदर? ये देखो, ये कॉइन के जैसे स्ट्रक्चर्स दिख रहे हैं आप लोगों को। एक सिंगल कॉइन क्या है? थैलेकॉइड। और कॉइन्स की ये ढेरी क्या है? ये पूरी की पूरी ढेरी क्या है? ग्रेना।
ये देखो, ये थैलेकॉइड और थैलेकॉइड की ढेरियां यानी कि ग्रेना। अब ये ग्रेना भी आपस में कनेक्टेड है बेटा, ये ग्रेना भी आपस में कनेक्टेड है। और ग्रेना किससे कनेक्टेड है? ग्रेना किससे कनेक्टेड है? ऐसे कुछ स्ट्रक्चर से ये आपस में कनेक्टेड है। इनको हमने क्या कहा? स्ट्रोमा लैमिली। तो ये जो क्लोरोप्लास्ट आपको दिखाई दे रहा है, एक बार इसका स्ट्रक्चर आपके लिए समझना बेहद जरूरी है सबके लिए। Please have a look, this is a chloroplast. Chloroplast में आपको क्या दिख रहा है? ये पूरा का पूरा स्ट्रक्चर क्या है बेटा? What is this? Grana, stroma, और ये आपको क्या दिखाई दे रहा है? स्ट्रोमा लैमिली। बिल्कुल। अभी क्लोरोप्लास्ट का ये स्ट्रक्चर क्लियर हुआ कि नहीं तुम लोगों को? जल्दी बोलो, जल्दी बोलो, जल्दी बोलो, जल्दी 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 रिस्पॉन्ड करो।
अरे बेटा सुनो, थैलेकॉइड क्या होता है सुनो। ये एक सिक्का जो दिख रहा है ना, एक कॉइन, ये एक सिक्का थैलेकॉइड कहलाता है। और थैलेकॉइड की ये जो ढेरी दिख रही है, इस ढेरी को क्या कहते हैं? ग्रेना। सबसे पहले तो थैलेकॉइड और ग्रेना में डिफरेंस तो समझो यार। नीलेश, थैलेकॉइड किसे कहते हैं? What is a thylakoid? Thylakoid का मतलब हो गया एक कॉइन के जैसा स्ट्रक्चर, सिंगल कॉइन के जैसा स्ट्रक्चर थैलेकॉइड है। और इसके बाद इन सिक्कों की जो ढेरी बन गई है, उस ढेरी को हमने क्या कहा है? ग्रेना। डिफरेंस समझ में आ गया कि नहीं? जल्दी बोलो, जल्दी बोलो, बोलो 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 बेटा, जल्दी बोलो, समझ में आ गया या नहीं आया? Please respond fast. चलो मैं वापस से बताता हूं, एक मिनट रुको, अभी समझ में आएगा, अभी समझ में आएगा। चलो एक ग्रेना को बाहर निकाल लेते हैं, हमें क्या फर्क पड़ता है, हम किसी भी चीज को बाहर निकाल सकते हैं। ये लीजिए, ये लीजिए। अब ये एक जो स्ट्रक्चर दिखाई दे रहा है ना, सिंगल स्ट्रक्चर, ये सिंगल स्ट्रक्चर क्या है? Thylakoid. This single structure is thylakoid. ये भी क्या है नीचे? थाइलाकॉइड। ये सब क्या है? और ये जो पूरी ढेरी बन गई, इस पूरी ढेरी को हमने क्या कहा? That is grana. अभी मेरे ख्याल से क्लियर है थाइलाकॉइड और ग्रेना की कहानी भी। बोलो बोलो बोलो, जल्दी बोलो, क्लैरिटी है कि नहीं? Please respond fast. ये जो थाइलाकॉइड है आपका, ये भी मेम्ब्रेनस स्ट्रक्चर है भाई। This is also a membranous structure. Clear clear clear. अब क्या करते हैं, अब क्या करते हैं, अब एक थाइलाकॉइड को पकड़ते हैं और छोटा करते हैं। देखो इस पूरे सिस्टम को एक थाइलाकॉइड को पकड़ते हैं। Let us pick one thylakoid. अब यहां से एक थाइलाकॉइड बाहर निकालते हैं, चलिए। तो बेटा ये आपका एक थाइलाकॉइड है, ये लो, ये एक सिंगल थाइलाकॉइड बना दिया हमने। This is one thylakoid. अब ये जो थाइलाकॉइड है, इस थाइलाकॉइड में आपको ये तो दिखाई दे रहे हैं इसके membrane, please try to understand, और ये आपको दिखाई दे रहा है इसका ल्यूमन। ये थाइलाकॉइड का ल्यूमन है, थाइलाकॉइड का मेम्ब्रेन है, और थाइलाकॉइड के बाहर आपको क्या दिखाई दे रहा है, ये स्ट्रोमा। इस जगह क्या है पूरा का पूरा ये स्ट्रोमा। अब बेटा ये जो थाइलाकॉइड है, इसी थाइलाकॉइड की मेम्ब्रेन में फोटोसिस्टम्स प्रेजेंट होते हैं। आ रही है बात समझ में? इन्हीं फोटोसिस्टम्स में आपके क्लोरोफिल ए, क्लोरोफिल बी, आपका यूं कहना चाहिए हमें कि जेंथोफिल, आपके कैरोटिनॉइड, वो सारे के सारे इसी थाइलाकॉइड के मेम्ब्रेन के अंदर धंसे हुए स्ट्रक्चर्स होते हैं। आप ये मान करके चले। क्लियर? अब सुनो, थोड़ा सा थोड़ा सा और एलेबोरेट करता हूं, थोड़ा सा और एलेबोरेट करता हूं, एक मिनट रुको।
अब ये जो मेम्ब्रेन आपको दिखाई दे रहा है, इसी मेम्ब्रेन के बीच में आपको धंसे हुए दिखाई देंगे PS1 और PS2, करेक्ट? तो मैं PS1 और PS2 आप लोगों के लिए ड्रॉ कर रहा हूं यहां पे। ये PS1 है और ये PS2 है। Now please try to understand, सारे बच्चे एक बार ध्यान से समझने की कोशिश कीजिए कि ये एग्जैक्टली हो क्या रहा है। What is this? इसी की प्लाज्मा मेम्ब्रेन में अंदर क्या धंसे हुए दिख रहे हैं आपको? इसी की प्लाज्मा मेम्ब्रेन में अंदर क्या धंसे हुए दिख रहे हैं आपको? These are actually photosystems, PS2 और PS1, ये दो फोटोसिस्टम्स हैं। अब इनमें से किसी भी एक फोटोसिस्टम को जब हम देखेंगे तो आखिरी चीज और समझ लीजिए, फिर सीक्वेंस में सारी बातें समझ में आ जाएंगी। आ, photosynthesis का मैकेनिज्म समझने में दिक्कत नहीं आएगी अगर लोकेशन आपको एक बार थ्री डायमेंशनल ढंग से क्लियर हो गया। So now let me draw one of the PS, किसी एक पीएस को ड्रॉ कर लेते हैं। चलिए एज्यूम कीजिए, एज्यूम कीजिए कि ये एक पीएस है। एग्जैक्टली ऐसा नहीं होता है पीएस, मैं आपको थोड़ा सा स्कीमेटिकली समझा रहा हूं, इस बात को समझने की कोशिश करना बेटा। मैं आपको स्कीमेटिकली एक्सप्लेन कर रहा हूं एग्जैक्टली। ऐसा नहीं है कि 100% इसी शेप का आपका पीएस होता हो, no, but I am trying to explain it to you. ये आपका मान लीजिए फोटोसिस्टम 2 है, तो किसी भी फोटोसिस्टम में एक तो होता है लाइट हार्वेस्टिंग कॉम्प्लेक्स। तो ये जो आपको दिखाई दे रहा है ये तो है एलएचसी, ये भी एलएचसी है, लाइट हार्वेस्टिंग कॉम्प्लेक्स, करेक्ट। और ये जो बीच में दिखाई दे रहा है ये है आपका आरसी, माने कि रिएक्शन सेंटर। समझ में आ गई बात? हाँ बेटा है, है वो है, क्लास है अपनी जगह पे। RC that is reaction centre and light harvesting complex. अब इन्हीं लाइट हार्वेस्टिंग कॉम्प्लेक्सेस में और रिएक्शन सेंटर में आपकी फर्दर चीजें एग्जिस्ट करती हैं, जो कि मैं अब आपके सामने ड्रॉ करने वाला हूं। लाइट हार्वेस्टिंग कॉम्प्लेक्स में आपका एक मिलेगा, इसको यूं कर देते हैं, एक मिनट रुकिए, ये मिलेंगे आपके क्लोरोफिल बी। क्लोरोफिल बी के साथ साथ और क्या मिलेगा? कैरोटिनॉइड। कैरोटिनॉइड के साथ साथ और क्या मिलेगा? जेंथोफिल। आपको बात समझ में आ रही है? देखो मैंने तीन तरीके की चीजें ड्रॉ की हैं यहां पे, ध्यान से समझना इस पूरे डायग्राम को। क्या क्या दिख रहा है देखो, हैव ए लुक, क्या क्या दिख रहा है? क्लोरोफिल बी, कैरोटिनॉइड, जेंथोफिल। और ये जो रिएक्शन सेंटर आपको दिखाई दे रहा है बेटा, इस रिएक्शन सेंटर के अंदर आपको क्या दिखाई देगा? यहां आपको दिखाई देगा क्लोरोफिल ए। अब एक बार सीक्वेंस में इन सारी चीजों को समझिए प्लीज। हम ऊपर से चलते हैं वापस से, एक बार सारे बच्चे शुरू से देखो। देखो हमने क्या बनाया, हमारे पास एक पेड़ है, ये लीफ दिख रहा है, एक लीफ मैंने यहां ड्रॉ कर दिया बड़ा सारा, एक पत्ती बना दी है। इस पत्ती के अंदर हमें क्या दिखाई दे रहा है बेटा, ये क्या है?
मीजोफिल सेल। लीव्स में क्या होती हैं? Mesophyll cells. हमने किसी एक मीजोफिल सेल को बाहर निकाल लिया साहब। मीजोफिल सेल को जब बाहर निकाला तो इन सेल के अंदर हमें मेम्ब्रेन बाउंड सेल ऑर्गेनेलीज मिले, जिनको हम क्या कहते हैं? क्लोरोप्लास्ट। क्लियर? ये जो क्लोरोप्लास्ट आपको दिखाई दे रहा है, इसमें से एक क्लोरोप्लास्ट हमने बाहर निकाला, ये क्लोरोप्लास्ट। तो क्लोरोप्लास्ट के अंदर हमें सिक्कों की ढेरियां मिली, एक सिक्का थाइलेकॉइड, ढेरी ग्रेना। इनको आपस में कनेक्ट करने वाली स्ट्रक्चर स्ट्रोमा लैमिली, करेक्ट। और ये जो जगह बच गई ये सारी की सारी स्ट्रोमा जो पूरा का पूरा भरा हुआ है। आ रही है बात समझ में? अब स्ट्रोमा के बाहर हमने एक थाइलेकॉइड, एक ग्रेना बाहर निकाल लिया। एक ग्रेना पर आपको बहुत सारे थाइलेकॉइड दिख रहे हैं, इसमें से एक थाइलेकॉइड हमने एक्सट्रैक्ट किया, ये एक थाइलेकॉइड देखा तो थाइलेकॉइड का मेम्ब्रेन दिख रहा है, और उसी थाइलेकॉइड के मेम्ब्रेन में धंसे हुए हमें क्या दिख रहे हैं? फोटोसिस्टम 2 और फोटोसिस्टम 1। ये जो फोटोसिस्टम 2 है और फोटोसिस्टम 1 है, इनका स्ट्रक्चर एक ही जैसा होता है लगभग लगभग। किसी एक फोटोसिस्टम को मैं अगर एनलार्ज करूं तो ये एक फोटोसिस्टम आपका ऐसा बना। ये फोटोसिस्टम जो है इसमें आपको लाइट हार्वेस्टिंग कॉम्प्लेक्स दिखाई दे रहे हैं। इन लाइट हार्वेस्टिंग कॉम्प्लेक्सेस में ज़ैंथोफिल, कैरोटिनॉइड, क्लोरोफिल बी और क्लोरोफिल, क्लोरोफिल बी, ये तीन चीजें मिलेंगी। और जो रिएक्शन सेंटर होगा आपका उसमें क्लोरोफिल ए एग्जिस्ट करेगा। अब एक बार आप मुझे सारे बच्चे रिस्पॉन्ड करके बताएं कि ये बात समझ में आ गई क्या? Please respond. इस, इस जगह के बारे में जानकारी होना बेहद जरूरी है, वरना आगे का कुछ समझ में नहीं आएगा। Please respond fast. मैं ये नोट्स अभी आपको पोस्ट करने वाला हूं, है ना, हमारे ग्रुप पर, टेलीग्राम पर। तो एक बार आप इनको अगर देख लेंगे तो आपको एक बेसिक आइडिया लग जाएगा। फिर जब मैं आपको लाइट रिएक्शन और डार्क रिएक्शन की कहानी एक्सप्लेन कर रहा हूंगा तो आपको वो चीजें अच्छे से समझ में आ जाएंगी। अब यहां आपको केवल एक चीज ध्यान रखनी है कि ये जितना भी मेम्ब्रेन सिस्टम दिखाई दे रहा है, मेम्ब्रेन सिस्टम पहला काम करता है लाइट एनर्जी को ट्रैप करना और उससे एटीपी बनाना। ये सारा मेम्ब्रेन सिस्टम है।
मैं करता हूं बेटा। लाइट एनर्जी ट्रैप करना, एटीपी बनाना, ये मेम्ब्रेन सिस्टम का काम है। मेम्ब्रेन सिस्टम मतलब थाइलाकॉइड और इंक्लूडिंग that stroma lamellae. और फिर ये जो एटीपी बना, इस एटीपी का इस्तेमाल करके ग्लूकोज बनाना, ये कहाँ होता है आपका? स्ट्रोमा में, करेक्ट। दो स्टेप में काम होते हैं सारे। पहली चीज को हम कहते हैं लाइट रिएक्शन, दूसरी चीज को हम कहते हैं डार्क रिएक्शन। डार्क रिएक्शन का मतलब ये नहीं कि वो अंधेरे में होता है, वो केवल उसका मतलब इतना है कि लाइट रिएक्शन से जो प्रोडक्ट बनेगा उस प्रोडक्ट का यूटिलाइजेशन होगा और फिर ग्लूकोज हमारा सिंथेसाइज होगा। I hope it is crystal clear to all of you. Structure समझना बेहद इंपॉर्टेंट है, बिना स्ट्रक्चर समझे आगे की चीजें पकड़ में नहीं आएंगी। So please try to understand the structure primarily. Just a minute.
ঠান্ডা
हम्म बेटा स्ट्रक्चर क्लियर है कि नहीं सारे बच्चों को? मुझे तो बस केवल इस बात का जवाब दे दो। अब मुझे नीचे केवल एक चीज लिखनी है, वो ये बेसिक सारी क्लियर कर दी है मैंने आपको कि आपका जो मेम्ब्रेन सिस्टम है, आपका जो मेम्ब्रेन सिस्टम है, उस मेम्ब्रेन सिस्टम में क्या क्या आ गया आपका? थाइलाकॉइड प्लस स्ट्रोमा लैमेली। इनका काम क्या है मेम्ब्रेन सिस्टम का? They trap light energy and synthesize ATP and NADPH। एक काम तो हो गया ये। और फिर दूसरा जो है आपका वो है स्ट्रोमा। तो स्ट्रोमा का काम क्या है? Synthesis of sugar and then from sugar synthesis of starch. आ रही है बात समझ में? अब ये जो पहला काम आपको दिखाई दे रहा है बेटा, ये वाला, इसी को हम क्या कहते हैं? Light reaction. और ये जो काम आपको दिखाई दे रहा है यहां, इसे हम क्या कहते हैं?
dark reaction. अब ये बेसिक्स आपको photosynthesis की क्लियर हो जानी चाहिए। अगर बेसिक्स आपको क्लियर हो गए हैं तो आगे की चीजें समझना बेहद आसान हो जाएगा। जब तक आप इस स्ट्रक्चर को अच्छे से प्रॉपरली नहीं समझ लेंगे, अपने दिमाग में इसका एक थ्री डायमेंशनल इमेज क्रिएट नहीं कर लेंगे, तब तक आपको इसके आगे का कुछ भी समझ में नहीं आएगा। आ रही है बात समझ में? तो ये सारे के सारे नोट्स मैं आप लोगों को अभी ग्रुप पर पोस्ट कर रहा हूं। I want all of you to go through these notes, try to understand all these diagrams in three dimensional manner and then memorize them so that when we study the process of all these light reaction और dark reaction के जो जो complicated events हैं उनको जब हम पढ़ना start करें तो कम से कम हमारे दिमाग में ये स्ट्रक्चर तो क्लियर हो कि ये हो कहाँ रहा है रिएक्शन, ये इस मेम्ब्रेन में हो रहा है, ये इसके ल्यूमन में हो रहा है, ये स्ट्रोमा में हो रहा है, ये कहाँ हो रहा है, कहाँ हो रहा है, ये सारी चीज़ हमारे दिमाग में क्रिस्टल क्लियर होनी चाहिए। ठीक है ना? चलो, तो अब आज के दिन session को बहुत ज़्यादा लंबा नहीं खींचते हैं। बेसिक्स मैंने सारी की सारी समझा दी हैं आपको। इन बेसिक्स को एक बार के लिए समझिए और प्रॉपरली समझिए, वरना कल वाला session समझ में नहीं आएगा। मैं लिख के दे रहा हूं, अगर आपको ये स्ट्रक्चर क्लियर नहीं है तो आप आगे की कोई चीज़ नहीं समझ पाएंगे। That is crystal clear. तो आपको इसे पढ़ना बहुत ज़रूरी है। इस session को नहीं देखा है तो देख लेना, जिन्होंने नहीं देखा है उन्हें बोल देना कि एक बार इसको समझ लें और ये नोट्स एक बार सारे के सारे बच्चे देख लेना। ओके, तो अब आप सब लोग रक्षाबंधन मनाइए। रक्षाबंधन की एक बार और बहुत बहुत शुभकामनाएं आप सब लोगों को, मैनी मैनी कॉन्ग्रेचुलेशंस, और मिलते हैं हम अगले session. Okay, so that is all from my side today. Good bye, God bless you all, tata.